Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one में People Development and Environment unit के मोस्ट रिपीटेड PYQs आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। ये ऐसे क्वेश्चंस हैं स्टूडेंट्स जो बहुत बार पेपर में एज इट इज़ या फिर घुमा फिरा कर पूछे गए हैं एंड अपकमिंग एग्जाम में भी आपको ज़रूर देखने को मिल सकते हैं। हर एक क्वेश्चन के साथ मैं आपको एक्सप्लेनेशन भी दूंगी ताकि आसानी से आप सब करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई कर सकें।
स्टूडेंट्स, Paper 1 की तैयारी के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम एग्जाम के लेवल के हिसाब से और अपडेटेड पैटर्न के हिसाब से तैयारी करें। एंड इन सभी चीज़ों का ध्यान रखते हुए Complete course मैं लेकर आई हूँ जिसका न्यू बैच कमिंग मंडे से स्टार्ट होगा। इस बैच की सबसे खास बात यह है कि ये रोज़ आपको 2 से 3 लाइव लेक्चर्स मिलेंगे, जिससे पेपर से पहले आपका पूरा सिलेबस तो कवर होगा ही, साथ ही आपकी रिविजन के लिए हम मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड करवाते हैं। एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में आपको ऐड किया जाएगा जहां पर हर क्लास के साथ आपको PDF मिलती है, जिससे कि आपका नोट्स बनाने का समय भी आप बहुत ज्यादा बचा सकते हो। ये 2 नंबर्स आपको दे रही हूँ जिन पर व्हाट्सएप के थ्रू आप कांटेक्ट करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। साथ ही फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट के लिए Global Online app को डाउनलोड करिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखना है। यहाँ पर आप देखोगे कंटेंट पर जाते हैं, आपके सामने bilingual Hindi English separate courses हैं। प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको solution और एक्सप्लेनेशन के साथ मिल जाते हैं। यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं ताकि आप किसी भी यूनिट को कभी भी रिवाइज कर सकें, किसी भी यूनिट से अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। लाइव क्लासेस भी आपको ऐप में जरूर मिल जाएंगी। तो ये ऐसा कोर्स है जो कि डेफिनेटली आपको Paper 1 में 100 में से 80 प्लस स्कोर करने में मदद कर सकता है।
In which one of the following conference of parties, that is COP, Kyoto Protocol was adopted? So इस क्वेश्चन में पूछा है कि कौन से कॉप में क्योटो प्रोटोकॉल को अपनाया गया था। सो, देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले देखते हैं कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज क्या होता है। सो बेसिकली ये एक इंटरनेशनल क्लाइमेट मीटिंग है, इंटरनेशनल क्लाइमेट मीटिंग है जो कि हर साल होती है। ये 1995 से शुरू हुई है। इसमें एक्चुअली क्या होता है कि जितनी भी मेंबर कंट्रीज हैं वो हर साल मिलती हैं और अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ डिसीजन लेती हैं, कुछ टारगेट्स डिसाइड करती हैं कि हर कंट्री मिलकर कुछ, अ, अपनी जैसे कुछ हानिकारक गैसों को कंट्रोल करने में मदद करेंगे या फिर कैसे पृथ्वी को बता-, बचाया जाए अपनी अपनी कंट्री में, उसको लेकर इनिशिएटिव्स लेंगे। तो ये सब चीजें डिसाइड की जाती है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के अंदर। इस क्वेश्चन में पूछा है कि क्योटो प्रोटोकॉल कौन सी पार्टी में डिसाइड किया गया था, पहली मीटिंग में, तीसरी मीटिंग में, सातवीं मीटिंग में या फिर दसवीं मीटिंग में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number 2, that is conference of parties 3 जो है वो हमारा क्योटो प्रोटोकॉल से जुड़ा हुआ है, जिसको कि 1997 में अडॉप्ट किया गया था।
ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को कम करने के लिए। ओके, वैसे ही आप लोगों से ये पूछा जा सकता है कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21 किससे जुड़ा हुआ है, तो ये आपका पेरिस एग्रीमेंट से जुड़ा हुआ है, जो कि क्लाइमेट चेंज के लिए या फिर ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिसको बनाया गया था। अब एक होमवर्क क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ, बताइए कॉप 26 यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की जो 26th मीटिंग हुई थी उसका क्या मेजर रोल था, किस लिए ये की गई थी और कौन से ईयर में की गई थी। अब ये मैंने एक छोटा सा होमवर्क क्वेश्चन आपको दिया है जिसका आंसर मुझे कमेंट करके बताना। अगर नहीं आता आंसर तो भी मुझे बता सकते हो, मैं जरूर आपका रिप्लाई करूंगी। Which of the following are greenhouse gases? Okay, so ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हमने पहले क्वेश्चन में पढ़ा था कि Kyoto protocol basically green house gases को कम करने के लिए बनाया गया है। तो ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी हैं? ऑप्शंस हैं carbon dioxide, nitrogen dioxide, methane, chlorofluorocarbon या फिर बेंजीन। सो, देखिए सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड बिल्कुल आपकी ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड को CO2 लिखा होता है, कई बार पूरा नाम देते हैं, कई बार इसका जो केमिकल फॉर्मूला बोलते हैं आई थिंक इसको वो लिखा होता है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड बिल्कुल सही ऑप्शन है। Then we have nitrogen, no nitrogen dioxide नहीं होता है, नाइट्रस ऑक्साइड होता है, ठीक है। मीथेन भी हमारे पास एक ग्रीन हाउस गैस है जिसका फॉर्मूला CH4 होता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी एक ग्रीन हाउस गैस है जिसको सिंपली हम CFC बोलते हैं, बट बेंजीन नहीं है। ओके, तो A, C and D, that is option number three is the correct answer. तो इन तीन के अलावा और भी ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं, जैसे कि एक मैंने आप लोगों को बता दिया नाइट्रस ऑक्साइड जिसका केमिकल फॉर्मूला है N2O। ओके, उसके बाद आता है हमारे पास हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जिसको HFC बोलते हैं, then sulphur hexafluoride SF6 और परफ्लोरोकार्बन, सल्फर SF6 है सल्फर हेक्साफ्लोराइड। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैसेस हैं जो कि आपको नोट कर लेनी है। The period of Sendai framework for disaster risk reduction is what? Recently ये क्वेश्चन एज इट इज आपका एचपी सेट में भी पूछा गया था, ठीक है। सो, इनका पीरियड था 2015 से 2030 के बीच में, यानी कि 2015 में ये शुरू हुआ है एंड इन्होंने एक टारगेट सेट किया है कि 2030 तक हमने इसको पूरा अचीव कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following was the central aim of the Paris agreement? Okay, so Paris agreement का क्लोरोफ्लोरोकार्बन एमिशन के रिडक्शन को यानी कि इसके उत्सर्जन को कम करना बिल्कुल भी नहीं है, तो ये आपका गलत हो जाएगा।
ओके, अगला है to strengthen the global response to the threat of climate change. अगला है to address biological diversity, no, biological diversity भी नहीं है। एंड नेक्स्ट है more than one of the above, no. Okay, तो इसका सही आंसर है option number two, that is जलवायु परिवर्तन के खतरे के प्रति वैश्विक प्रतिक्रिया को मजबूत करना। आप लोग बस इतना याद रखिए, पेरिस एक बहुत अच्छी जगह है, पेरिस का क्लाइमेट बहुत अच्छा होता है, है ना, तो याद हो गया कि पेरिस का क्लाइमेट बहुत अच्छा होता है, वहां घूमने जाना चाहिए। तो ऐसे याद रख लिया कि Paris agreement basically climate change या ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है, जो मैंने अभी आपको बताया कि कॉप 21 में 2015 में इसको शुरू किया गया था। स्टूडेंट्स, अगर आपको ये सेशंस पसंद आ रहे हैं एंड अगर आप चाहते हो कि मैं कंटिन्यू करूं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, मैं हमेशा की तरह आप लोगों की मदद करूंगी एंड मोटिवेटेड रहूंगी। तो अगर चाहते हो कंटिन्यू रहे सेशंस तो जरूर मुझे अपडेट कीजिए। First Earth Summit for Convention on Biological Diversity was held at. So जैविक विविधता पर जो सबसे पहला सम्मेलन हुआ था, जिसको पृथ्वी शिखर सम्मेलन यानी कि अर्थ समिट भी कहा जाता है, उसको कहां पर आयोजित किया गया था ये पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर पहले बता देती हूँ, फिर इसको हम एक्सप्लेन करेंगे। ये रियो डी जेनेरियो 1992 ब्राजील में इसको कंडक्ट किया गया था। इस केस में रियो डी जेनेरियो जो है ये एक जगह का नाम है जो कि ब्राजील में है। 1992 में अर्थ समिट को शुरू किया गया था या अर्थ समिट 1992 में हुआ था। इसका नाम रियो समिट भी है, इसका नाम रियो समिट भी है। ये एनवायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए बनाया गया था एंड इसका एक और नाम है जो कि है एजेंडा 21। तो कुछ भी नाम हो, चाहे अर्थ समिट हो, चाहे रियो समिट हो, चाहे एनवायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट लिखा हो, तो आपको पता होना चाहिए कि ये सब एक ही चीजें हैं। Disaster management plan was launched by Ministry of Home Affairs in. So disaster management plan किया गया था 2016 में शुरू। What are the correct order of global warming potential of following atmospheric chemical species? So ये बहुत ही ज्यादा important question है, हमें बताना है कि correct order इसका क्या है, सही क्रम में इनको हमें अरेंज करने के लिए कहा गया है। ओके, तो ऑप्शंस हैं chlorofluorocarbons, methane, carbon dioxide and nitrous oxide. So सबसे पहले आता है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, दैट इज सी। तो देखिए सी से यहाँ पर एक ही ऑप्शन शुरू होता है। सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड, ये ऐसे होगा सी ओ टू, ठीक है, एन टू ओ, इस तरीके से लिखना है ये सी एच फोर। ओके, इसके बाद आता है methane, then we have nitrous oxide और सबसे एंड में है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो सही आंसर है option number B.
Next question is, which of the following statements are true about International Solar Alliance? तो International Solar Alliance जो है ये आपका कॉप 26 के नाम से जाना जाता है, जिसको सन 2015 में शुरू किया गया था। ओके, सो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको याद रखने हैं। सही स्टेटमेंट्स पूछी हैं तो मैंने पहले ही बता दिया कि 2015 में शुरू किया गया था, तो पहली स्टेटमेंट तो गलत है। दूसरी देखिए ए गलत है तो ये दो ऑप्शंस पहले ही एलिमिनेट हो जाएंगे। India is one of the founding countries there, बिल्कुल सही है, भारत इसमें संस्थापक देशों में से एक है। Its headquarter are in Geneva, बिल्कुल सही है ये भी, सॉरी ये नहीं है, ठीक है, हेडक्वार्टर्स के गनेवा में नहीं है, इसका हेडक्वार्टर इंडिया में है। ये क्वेश्चन भी अभी रिसेंटली 2023 वाले एग्जाम में एज इट इज आया था कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये हरियाणा में आपका इंडिया में है, ठीक है। जनवरी 2016 में ये हेडक्वार्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है इनॉग्रेट किया गया था एंड 2015 में इस conference sorry international solar alliance की स्थापना की गई थी। Okay, it was signed by over 100 countries, तो देखो सी भी गलत है तो इसलिए ये वाला ऑप्शन भी गलत हो गया, तो इसका मतलब है ऑप्शन 4 ही सही होगा। It was signed by over 100 countries, बिल्कुल सही है। Mostly sunshine countries are members of this alliance, बिल्कुल सही है। तो correct answer is option number 4। Note कर लीजिए जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैं दे रही हूँ। Very very important question. Okay, so ये क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि पेरिस एग्रीमेंट किससे जुड़ा है। अभी मैंने बताया पेरिस का क्लाइमेट बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है, तो ए को हमने फोर्थ से मैच कर दिया, ये दो ऑप्शंस हो गए गलत, ठीक है। अभी हम लोगों ने क्योटो प्रोटोकॉल के बारे में भी पढ़ा था। सो क्योटो प्रोटोकॉल आपका क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म से जुड़ा है। सो ये आ गया आपका third, that is option number 4 is the correct answer, ठीक है। Rio summit, human environment and Montreal protocol is related to ozone layer and Montreal protocol को 1987 में बनाया गया था, राइट right? सबकी ईयर, इनका मेन थीम क्या थी, कौन से साल से ये शुरू हो रहे हैं एंड अभी इनका क्या टारगेट चल रहा है, सब याद होना चाहिए। अगर नहीं पता तो उस पर थ्योरी सेशंस भी मैं लेकर आऊंगी, बस मुझे एक बार कमेंट कर दीजिए कि प्रोटोकॉल्स पे थ्योरी सेशन आपको चाहिए। Which of the following is one of the six pollutants under Kyoto Protocol regulation? So Kyoto Proto sorry Kyoto Protocol regulation के अंदर आपका परफ्लोरोकार्बन आता है। मैंने आपको बताया Kyoto protocol is related to green house gases. 6 green house gases भी हमने पढ़ ली थी एंड उसमें क्लोरीन भी नहीं था, फोस्जीन भी नहीं था, कार्बन मोनोऑक्साइड भी नहीं था, बस परफ्लोरोकार्बन था। तो यही चीज इस क्वेश्चन में पूछी है। अगर आपने वो क्वेश्चन पढ़ा था तो आपको पता चल गया होगा कि कितना इजी क्वेश्चन है, बस पूछने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है।
सो, इसी के साथ फिर आज के सेशन को एंड करते हैं। मैं बहुत अच्छे से आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर रही हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि ज़रूर आपको ये सेशंस पसंद आ रहे हैं। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.